Sridevi के हस्बैंड प्रोड्यूसर Bonny kapoor एक बड़ी मुसीबत में फंस चुके हैं। Bonny kapoor की कार पुलिस ने जब्त कर ली है और इस कार में बहुत सारे silver यानी कि चांदी के सामान मिले हैं जिनके प्रॉपर डॉक्यूमेंट्स नहीं थे और उन्हें इलीगल तरीके से ट्रांसपोर्ट किया जा रहा था। इसमें चांदी के बाउल्स है, चम्मच है और चांदी के काफी सामान है। इन सामानों की कीमत सैंतीस लाख रुपए है। कर्नाटका के आउटसाइड Bonny kapoor की एक बीएमडब्ल्यू कार को जब पुलिस ने रोका और कार की चेकिंग की तो पुलिस को इस कार से चांदी के कई सामान मिले। इन सामानों का वजन छियासठ किलो है और इनकी कीमत सैंतीस लाख रुपए है। जब गाड़ी में सवार ड्राइवर और उसके कंपेनियन से बिल्स मांगे गए इन सामानों के तो उनके पास ये बिल्स नहीं थे। जब गाड़ी के ओनर की डिटेल्स चेक की गई तो ये गाड़ी Bonny kapoor के production house Bay View Productions के नाम पर रजिस्टर्ड है और ड्राइवर ने ये बात कंफर्म की है कि ये गाड़ी Bonny kapoor की ही है और ये जो सामान है वो भी Bonny kapoor का ही है। हालांकि Bonny kapoor उस जगह पर मौजूद नहीं थे, लेकिन अब पुलिस ने उस सामान को जब्त कर लिया है और पुलिस ने Bonny kapoor से इन सारे सामानों की डिटेल्स और इनके बिल्स मांगे हैं। आपको बता दें कि मुंबई के अलावा चेन्नई में Bonny kapoor का बड़ा कारोबार है। वहां पर Sridevi ने बंगलो लिया हुआ है जहां से Bonny kapoor अपने ऑफिस को ऑपरेट करते हैं और कई फिल्मों के प्रोडक्शन वहां पर जारी रहते हैं। इस वक्त Bonny kapoor साउथ की इंडस्ट्री में काफी एक्टिव है। उनकी बेटी janhvi kapoor आने वाले टाइम में जूनियर एनटीआर के साथ फिल्म एनटीआर थर्टी से डेब्यू कर रही है, जो एक पैन इंडिया फिल्म होगी।